भारत की नए संसत भवन का निर्मान कारे पुरा हो चुका है कल यानी 28 मई को संसत भवन का उद्गाटन होने चार रहा है जिसका उद्गाटन पीए मोधी और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिल्ला करेंगे संसत भवन की तैयारी जोरो शोरो से चल रही है इस वीडियो में आप लोकसभा और राजसभा को हर एंगल से देख सकते हैं नए संसत भवन में लोकसभा को राश्ट्य पक्षि मयूर के आकार वही राजसभा को राश्ट्य पुष्प कमल के आकार की भुकम रोधी डिजाइन में तयार किया गया है इनमें सदस्यों की हर सिट डिजिटल प्रणाली और टच स्क्रीन से ले से नए संसत भवन को बनाने में करीब 1200 करोड रुपे का खर्चा आया है संसत भवन में आजादी की प्रतिक सेंगोल को भी स्थापित किया जाएगा संसत की नए भवन में लोकसबा सदन में अध्यक्ष के आसन के ठीक उपर प्येम मोदी की ये प्रतिक चिनह स्थापित होंगे बता दे कि नए संसत भवन की निर्माण के बाद भी पुराने भवन का उप्योग जारी रहेगा और दोनों भवन एक दुसरे के पूरक के रूप में काम करेंगे वहीं संसत की नए भवन में रेन हार्वेस्टिंग सिस्टम और जल पूनह चकरन प्रणाली से सुसजित होगा पुरे भवन में 100% UPS पावर बेकप की सुविधा होगी